नमस्कार दोस्तों, Dip Electronicslab के और एक नया और फ्रेश वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के जरिए मैं आपको सिखाने वाला हूं कि जो electric scooter होता है उसका चार्जर को कैसे रिपेयर किया जाता है, क्योंकि हमारे पास अभी ये नया डिवाइस आया है रिपेयर होने के लिए। अभी के ज़माने में electric scooty का बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होने लगा है। अगर आपने आपको इस समय अपग्रेड नहीं किया तो बाद में बहुत ही पछताओगे, क्योंकि धीरे धीरे LCD LED TV का जो काम है वो कम होते जा रहा है आज के दिनों में। इसीलिए अगर आप समय रहते आपको अपग्रेड कर लिए तो आगे आने वाले फ्यूचर में आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे पैसा कमाने में। तो देखिए, जब भी हम लोग कोई भी नया डिवाइस या नया चीज़ को रिपेयर करने जाता हूँ तो उसके बारे में सबसे पहले हमें जानकारी होना बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, नहीं तो उस चीज़ को ठीक करने के जगह और भी बिगाड़ देते हैं। इसलिए हम लोग जब भी कोई नया डिवाइस को रिपेयर करने जाता हूँ उसके बारे में सारे जानकारी इकट्ठा कर लेता हूँ। ज़्यादातर उसी डिवाइस के ऊपर लिखा हुआ मिल जाती है, नहीं तो उस डिवाइस के जो भी मैनुअल्स होते हैं उसके ऊपर लिखा हुआ मिल जाती है। लेकिन इस बारी जो चार्जर है ना, इस चार्जर के ऊपर टोटल हमारा आठ पॉइंट लिखा हुआ है कि वो आठ पॉइंट हम लोग क्या क्या देख लेता हूँ कि सबसे पहले तो देखिए, ये एक चार्जर है, यानी एसी से डीसी में कन्वर्ट होंगे, उसके बाद कोई बैटरी इसको चार्ज करेंगे। तो इसके लिए जो हमारा इसका वोल्टेज आउटपुट होंगे वो 60 वोल्टेज यानी कि 60 वोल्टेज एंड तीन एम्पियर का ये आउटपुट करेगा। इसका करंट रेटिंग है थ्री एम्पियर और इसका जो वोल्टेज रेटिंग है वो 60 वोल्टेज। अगर हम बात करें इसका पावर रेटिंग की कि कितना तेज़ी के साथ ये चार्ज कर सकता है, तो वो पावर रेटिंग है 225 वाट, यानी कि बहुत ही ज़्यादा होती है 225 वाट। खास करके हमारे LCD LED TV के अंदर जो पावर सप्लाई या एसएमपीएस को इस्तेमाल की जाती है उसके अंदर मैक्सिमम मिनिमम से मैक्सिमम कितना होता है 65 वाट, उससे कम भी होता है, उससे भी ज़्यादा होता है, यानी कि 75 वाट से ज़्यादा नहीं होती है 43 इंच टीवी के अंदर। लेकिन इस वाली चार्जर के अंदर आउटपुट में 225 वाट का आउटपुट देखने को मिलेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि इसके अंदर जो भी कंपोनेंट्स, मॉसफेट, डायोड लगाया गया है वो सारे के सारे हाई वोल्टेज का लगाया गया है। हाई वोल्टेज के साथ साथ उसका काम करने का जो एम्पियर होता है, उसका वाटेज होता है, पावर होता है, वो सारे के सारे ज़्यादा होंगे। अब बात कर लेते हैं वो आठ पॉइंट क्या क्या है। अगर आप एक टेक्नीशियन नहीं हो फिर भी चाहते हो कि इस वाली पावर सप्लाई को अपने घर के अंदर रिपेयर करना, इसलिए इसके ऊपर टोटल आठ पॉइंट दिया गया है। यहाँ पे लिखा गया है कि please read the instruction before use, यानी कि इसको इस्तेमाल करने से पहले आपको दो तीन चीज़ें ध्यान में रखना होगा। अगर इसके अंदर ये जो पावर कॉर्ड लगा हुआ है, अगर ये पावर कॉर्ड खराब हो जाए तो आपको कोई प्रोफेशनल टेक्नीशियन के पास ही जाके चेंज करवाना है। अगर कोई भी गलती हो जाएंगे तो उसका जिम्मेदारी कोई कंपनी वालों नहीं लेगा। उसके बाद दूसरे पॉइंट में लिखा है कि अगर आप इसको किसी घर के बाहर इस्तेमाल कर रहे हो इसका वारंटी आपको नहीं मिलेगा। इसी तरीके के दो तीन और चीज़ लिखा हुआ है, अगर आप पढ़ना चाहते हो तो आप इस वीडियो को यहाँ पे पॉज करके देख सकते हो। चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ कि ये वाली जो हमारा electric scooter का पावर सप्लाई है, इस पावर सप्लाई के अंदर फॉल्ट क्या है, कैसे रिपेयर करेंगे, कैसे ट्रेसिंग करेंगे, उसके साथ ही साथ इसके अंदर जो कंपोनेंट्स वगैरह इस्तेमाल किया गया है, वो कितने ज़्यादा क्वांटिटी में इस्तेमाल किया गया है, सारे चीज़ मैं आपको इसको खोल के दिखाऊंगा। चलिए हमारे काम करने का टेबल के ऊपर।
तो इस चार्जर के नीचे साइड यानी कि बैक साइड जो चार छोटे छोटे स्पॉन्ज दिया गया था उसके नीचे इसके अंदर स्क्रू लगा हुआ है। लेकिन दिक्कत की बात यह है कि इसके अंदर जो स्क्रू लगा हुआ है इसका अलग किस्म का स्क्रू लगा हुआ है। इसके अंदर ना ही माइनस का लगा हुआ है ना ही प्लस का, कुछ ट्रायंगल टाइप का स्क्रू इसके अंदर लगा हुआ है। तो मेरे पास एक मल्टी स्क्रू ड्राइवर सेट था, तो उसके अंदर मैंने इस टाइप का स्क्रू ड्राइवर मिला, उसके मदद से मैं इस स्क्रू को खोल रहा हूँ। अगर आपके पास इस टाइप का स्क्रू ड्राइवर सेट नहीं है तो आप अभी का भी ले लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आपको बेस्ट बाय लिंक मिल जाएंगे। तो वहाँ पे ख़रीदने के बाद इसका दाम ज़्यादा नहीं है, तो उसके मदद से खोलने के बाद देखिए हमारा ये चार्जर एकदम ओपन हो चुका है। उसके बाद हमारा पीसीबी भी बाहर आ चुका है और बहुत ही गंदा है। तो हम सबसे पहले इस पीसीबी को क्लीन करेंगे, उससे पहले भी इसको हम क्या करेंगे कि डिस्चार्ज करेंगे। कई बार पीसीबी के अंदर स्टोर होकर रह जाती है चार्ज और शॉक लगने का चांसेस रहता है, इसलिए हम सबसे पहले तो इसको डिस्चार्ज करेंगे। डिस्चार्ज करने के बाद इस पीसीबी को क्लीन करेंगे। क्लीन करने के बाद जो भी टेस्टिंग का प्रोसेस होता है वो टेस्टिंग का प्रोसेस हम आगे बढ़ेंगे। तो टेस्टिंग करने के लिए इसके अंदर पहले से ही जो एसी कॉर्ड लगा हुआ था उसको हम खोल के हमारा टेस्टिंग करने वाला जो एसी कॉर्ड है उसको लगाएंगे, ताकि हमें बहुत ही आसानी हो जाए इसको टेस्ट करने के लिए।
तो दोस्तों आपने देख लिया है कि कैसे हमने फ्रेम के अंदर से इस S M P S power supply को बाहर निकाला हूँ, यानी कि चार्जर का जो पीसीबी है उसको बाहर निकाला हूँ। और मैंने क्या करा कि इसके अंदर जो पहले से एसी का कॉर्ड लगा हुआ था उसको मैं खोल के ये वाली कॉर्ड को हमने लगा दिया हूँ। क्यों लगाया हूँ? क्योंकि इस कॉर्ड के ज़रिए हम जल्दी इसको टेस्ट कर पाएंगे। तो चलिए हम आपको दिखाता हूँ कि कैसे स्टेप बाय स्टेप इसको चेक करना होता है। सबसे पहले मैं इसको एसी सप्लाई के सीरीज कनेक्शन में लगाऊंगा, उसके बाद step by step voltage check करके आपको दिखाऊंगा। अभी फ़िलहाल के लिए मैं इसको एसी सप्लाई में दे दिया हूँ। एसी सप्लाई के अंदर लगाने के बाद जो हमारा सौ वाट का बल्ब है वो बल्ब नहीं जल रहा है, इसका मतलब हमें इसको अंदर ही चेक करना होगा। यहाँ पे हमारा मल्टीमीटर है, मल्टीमीटर पे हम एसी सप्लाई को चेक करेंगे सबसे पहले कि इसके अंदर एसी सप्लाई इनपुट हो रहा है कि नहीं, ये हम चेक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए एसी सप्लाई 217 वोल्ट आपको दिखा रहा है, इसका मतलब ये एसी सप्लाई प्रॉपर इनपुट हो रहा है। अब क्या करेंगे, डीसी में सेट करेंगे हमारा मल्टीमीटर को, और जो हमारा मेन फिल्टर कैपेसिटर होता है चार्जर का या एसएमपीएस पावर सप्लाई का, उसका मेन फिल्टर कैपेसिटर पे हम लोग वोल्टेज को चेक करेंगे, 300 के आसपास का वोल्टेज, 200 से 300 वोल्ट। तो यहाँ पे देखिए दो सौ तिरानवे यानी कि 294 वोल्ट यहाँ पे हमें दिखने को मिल रहा है। इसका मतलब यहाँ तक तो वोल्टेज हमारा सही आ रहा है। अब हम क्या करेंगे कि एक जो प्रॉब है ना, जो ब्लैक वाली प्रॉब है, यहाँ पे हम टच करके रखेंगे और इसका जो पॉजिटिव सिरा है ये हम आगे की एक एक करके चेक करेंगे, क्योंकि हमारा नेगेटिव पॉइंट कॉमन होता है इसलिए हम यहाँ पे रखेंगे। और पॉजिटिव को सबसे पहले हम देखेंगे कि जो हमारा यहाँ पे मॉसफेट लगा हुआ है तीन लेग्स का, इस मॉसफेट के जो बीच का पिन होता है या ड्रेन का जो पिन होता है, जो कनेक्शन होता है, उसका वोल्टेज हम चेक करेंगे। तो यहाँ से होते हुए यहाँ आ रहा है, तो यहाँ पे हम टच करेंगे, यहाँ पे भी वही सेम वोल्टेज दिखाएगा जो कि हमें कैपेसिटर के अंदर देखने को मिल रहा था। यहाँ पे देखिए 297 वोल्टेज हमें देखने को मिल रहा है, मतलब ये भी वोल्टेज सही है। इसका मतलब हुआ है कि हमारा प्राइमरी सेक्शन यहाँ तक तो सही है। अब हम चेक करेंगे जो स्टार्टिंग सप्लाई होता है कि कोई भी एस एम पी एस आपका क्यों ना हो, उसके अंदर एक स्टार्टिंग सप्लाई होता है, तो वो स्टार्टिंग सप्लाई 13 वोल्ट से लेकर 18-19 वोल्टेज तक होती है। 15 वोल्टेज भी आपको कहीं कहीं देखने को मिलेंगे। तो वो वोल्टेज हम चेक करेंगे तो वो वोल्टेज आपको यहाँ पे भी देखने को मिलेंगे। एक छोटा सा कैपेसिटर लगा हुआ रहता है, यहाँ पे देखिए 13.54 वोल्टेज हमें देखने को मिल रहा है। इसका मतलब हमारा ये हुआ, इसका सारे प्राइमरी सेक्शन का वोल्टेज बिल्कुल प्रॉपर है। अगर हमारा मॉसफेट ख़राब होता है ये वाला, या ये वाली जो पी डब्ल्यू एम आई सी है ये वाली भी ख़राब हमें मिलता, तो क्या होता कि यहाँ पे हमारा तेरह वोल्टेज नहीं मिलता, हमें अलग से बनाना पड़ता है। तो यहाँ पे तेरह वोल्टेज तो सही है एकदम बिल्कुल। अब हम चलते हैं सेकेंडरी सेक्शन में। तो सेकेंडरी सेक्शन के अंदर जो मेन फिल्टर कैपेसिटर होता है, उस मेन फिल्टर कैपेसिटर के अंदर सबसे पहले हमें वोल्टेज चेक करना होता है, क्योंकि ये वाली S M P S power supply output से हमें 60 वोल्ट से लेकर चौहत्तर वोल्ट तक आउटपुट करेगा, वो भी तीन एम्पियर में। तो इसके लिए एक बार आपको थोड़ा सा उल्टा करके दिखाता हूँ, या तो आपको यहाँ से ही दिखाता हूँ। ये जो हमारा कैपेसिटर का दो लेग है, इन लेग पर हमें वोल्टेज देखने को मिलेगा कि नहीं, ये एक बार चेक कर लेता हूँ। उससे पहले आपको इसको उल्टा के दिखा देता हूँ कि इसके ऊपर का कनेक्शन कैसा है। ये देखिए हमने उल्टा करा, उल्टा करने के बाद देखिए सारे जो यहाँ पे इंडिकेटर है वो सारे इंडिकेटर जल रहा है, लेकिन कस्टमर ने बताया कि इंडिकेटर जलने के बाद भी बैटरी चार्ज नहीं हो रहा है, यही इसका मेन प्रॉब्लम है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा प्राइमरी सेक्शन सही है। अब आपका आउटपुट सेक्शन यानी कि यहाँ से जो वोल्टेज हमें 60 से 70 वोल्टेज मिलेंगे, ये भी वोल्टेज आपको चेक करके एक बार दिखा देता हूँ। इस प्रॉब से मैं इसको निकाल लेता हूँ, इसको भी निकाल लेता हूँ, और उसके बाद यहाँ पे देखिए वोल्टेज कितना, जीरो जीरो, कोई भी वोल्टेज हमें नहीं बना है। प्राइमरी सेक्शन भी सही है, सेकेंडरी सेक्शन का जो यहाँ पे इंडिकेटर है वो भी सही है, फिर भी आउटपुट में वोल्टेज नहीं बन रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए ये जो सेकेंडरी सेक्शन का मेन फिल्टर कैपेसिटर है, इस कैपेसिटर के पॉजिटिव और नेगेटिव हम वोल्टेज चेक करेंगे कि इसके अंदर हमें वोल्टेज देखने को मिला है कि नहीं। उसके बाद हम आगे की एक एक ट्रैक को चेक करते हुए आगे बढ़ेंगे, और उसके बाद भी हमारा ये देखिए, उसका देखिए फैन भी हमारा नहीं चल रहा है इंडिकेटर चलने के बावजूद। तो यहाँ पे जो दो प्रॉब है लेग है, यहाँ पे मैंने टच करा, टच करने के बाद यहाँ पे देखिए सत्तर वोल्टेज हमें देखने को मिल रहा है, यानी कि यहाँ तक तो वोल्टेज सही आ रही है। तो अब हम क्या करेंगे दोस्तों कि यहाँ पे जो नेगेटिव पिन या पॉजिटिव पिन है वो हम चेक करने से पहले यहाँ से दोनों आउटपुट हो रहा है, इन दोनों आउटपुट पे वोल्टेज चेक करेंगे एक बार। देखिए यहाँ पे वोल्टेज बिल्कुल एकदम जीरो है, मतलब आउटपुट तक वोल्टेज नहीं पहुंच रहा है। तो अब मैं आपको बताता हूं कि मेरा सीक्रेट जो लाइन को ट्रेसिंग करने का तरीका होता है, जो कि मैं पर्सनल इस्तेमाल करता हूं, वो आप सीख लीजिए। तो एक प्रॉब को जब मैं यहाँ पे टच कर रहा हूँ और एक प्रॉब को जब मैं यहाँ पे टच कर रहा हूँ तो हमारा आउटपुट का वोल्टेज सही से देखने को मिल रहा है 64 वोल्ट। तो हम क्या करेंगे कि यहाँ पे ये जो पॉजिटिव वाला पिन है ना, जब मैं नेगेटिव को यहाँ से उठा के यहाँ पे टच कर रहा हूँ, देखिए वोल्टेज नहीं है। तो मैं क्या करूँगा कि जो लाइन सही है, ये वाली जो पॉजिटिव का लाइन है, ये वाला लाइन सही है, तो हम एक प्रॉब को यहाँ पे टच करेंगे और दूसरे प्रॉब को हम क्या करेंगे कि एक एक को हम ट्रैक करते हुए जाएंगे। सबसे पहले यहाँ पे टच करा, वोल्टेज नहीं आया। फिर यहाँ पे कंपोनेंट्स फ्यूज लगा हुआ है, फ्यूज की इस पर मैंने टच करा, कोई वोल्टेज नहीं है। फिर मैंने इस साइड टच करा, यहाँ पर भी कोई वोल्टेज नहीं है। तो अब इसके बाद क्या हुआ कि ये वाले ट्रैक यहाँ से होते हुए यहाँ पे आया। तो जब मैं यहाँ पे टच कर रहा हूँ, देखिए यहाँ पे भी वोल्टेज नहीं है। अब यहाँ से आपको लग रहा होगा कि यहाँ से यहाँ तक आया है वोल्टेज ना, यहाँ से यहाँ तक आया है कंपोनेंट्स। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ से यहाँ तक नहीं गया है, क्योंकि यहाँ पे जो कंपोनेंट्स लगा हुआ है उसका जो लेग्स का कटिंग का है ना, इस साइड है। तो हमारा ये वाली लाइन है यहाँ पर आया है। यहाँ पे एक रजिस्टर लगा हुआ है जो कि फ्यूज रजिस्टर होता है। तो यहाँ से वोल्टेज हमें यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो देखिए यहाँ पर भी वोल्टेज नहीं है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे और एक कंपोनेंट्स लगा हुआ है, देखिए, तो ये कंपोनेंट्स का इस साइड भी कोई भी वोल्टेज नहीं है और इस साइड हम चेक करते हैं तो देखिए यहाँ पे एक वोल्टेज दिखाई दे रहा है 64 वोल्ट। यानी कि यहाँ तक तो वोल्टेज आ रही है, लेकिन यहाँ से यहाँ से होते हुए जो हमारा यहाँ पे वोल्टेज आना चाहिए वो वोल्टेज आउटपुट पे हमें देखने को नहीं मिल रहा है। अब हमें इसका मेन रीज़न पता चल गया है कि ये वाला जो कंपोनेंट्स यहाँ पे लगा हुआ है, यही वाला कंपोनेंट्स ख़राब हो जाने की वजह से वोल्टेज यहाँ से आगे नहीं बढ़ पा रहा है। तो अब मैं इसको एसी से डिस्कनेक्ट कर देता हूँ और देखता हूँ कि इसके अंदर क्या और कौन सा कंपोनेंट्स लगा हुआ है और क्यों ख़राब हुआ है, वो भी हम देखेंगे। तो अब हम इसको डिस्चार्ज करेंगे। यहाँ पे डिस्चार्ज कर लिया हूँ और अब यहाँ पे देखिए हमने पीसीबी को उल्टा करा। उल्टा करने के बाद कहाँ पे हमें दिखा रहा था ये वाला कंपोनेंट्स। तो यहाँ पे देखिए फ्यूज के बाद एक छोटा सा पीएफ लगा हुआ है और यहाँ पे मैंने टच करके देख रहा हूँ कि वो ज़्यादा हीट भी हो रहा है। तो मुझे लग रहा है कि यही वाला कंपोनेंट्स ख़राब हुआ है। तो हमें तो 100% श्योर हो चुका हूँ कि यही वाला कंपोनेंट्स ख़राब हुआ है, क्योंकि उन्होंने बताया कि जब ये ख़राब हुआ था ना, थोड़ा सा स्पार्किंग का आवाज़ आया था, लेकिन यहाँ पे मैं कुछ भी कंपोनेंट्स डाला हुआ नहीं मिला है। तो अब मैं कंपोनेंट्स को बाहर निकालता हूँ और निकाल के दिखाता हूँ कि आखिर ये वाला कंपोनेंट्स क्या है और इसके जगह पे हम लोग कौन सा कंपोनेंट्स को इस्तेमाल कर सकता हूँ।
तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये वाली जो कंपोनेंट्स है जिसको पीएफ बोला जाता है और इसका वैल्यू आपको साफ साफ देखने को मिलेंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है four seven one two K V. तो यहाँ पे four seven one two K V का ये पीएफ हमें लगाना पड़ेगा। और मैं देख पा रहा हूँ कि ये पीएफ के जो ऊपर से कोई भी ख़राब या कोई डैमेज हमें देखने को नहीं मिल रहा है, ये अंदर से बर्न हो चुका है, इसीलिए हमें इस जगह पर नया लगाना पड़ेगा या तो किसी दूसरे सर्किट से खोल के हमें लगाना पड़ेगा। अगर आपके पास सेम नंबर का पीएफ नहीं है तो आप इसके जगह पे छः सौ इकहत्तर टू के बी का पीएफ लगा सकते हो। लेकिन हमारे पास एक S M P S power supply है, देखिए इसके अंदर ये वाली जो यहाँ पे पीएफ लगा हुआ है ना, इसका वैल्यू भी सेम टू सेम है। तो मैं इसको खोलूँगा यहाँ से और इसको यहाँ से खोल के मैं इस S M P S power supply के या जो चार्जर है ना, इस चार्जर के अंदर लगा दूंगा। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि ये हमारा चार्जर सही होता है या नहीं। जल्दी से मैं इसको खोल लेता हूँ। तो ये देखिए हमने इस पीएफ को निकाल लिया हूँ। इसका वैल्यू भी एक बार देख लीजिए कि चार सौ इकहत्तर टू के बी का यहाँ पे आपको साफ साफ देखने को मिलेगा। तो अब मैं जहाँ से निकाला हूँ वहीं से लगा दूंगा। और एक बात जान लीजिए कि पीएफ का इस टाइप का जो पीएफ होता है ना, इसका कोई भी पोलैरिटी नहीं होता है। तो आपको ये ध्यान में नहीं रखना पड़ेगा कि कौन सा लेग्स कहाँ पे लगाना है, आप किसी भी साइड से लगा सकते हो। ये एक फ़ायदा होता है इस टाइप का कंपोनेंट्स के बारे में या इस टाइप का कंपोनेंट्स का। तो मैं इसको यहाँ पे इंस्टॉल कर देता हूँ जहाँ से मैंने निकाला था। तो हमारा इंस्टॉलेशन या जो चेंजिंग का प्रोसेस है, रिप्लेसमेंट का प्रोसेस है, ये कंप्लीट हो चुका है। अब बारी आती है इसको टेस्ट करना। तो इसको टेस्ट करने के लिए मैं यहाँ पे रखता हूँ और रखने के बाद मैं इसके अंदर एसी सप्लाई देता हूँ। दोस्तों हमने इसके अंदर लाइन दे दिया हूँ और अब देखते हैं कि इसके आउटपुट में वोल्टेज बन रहा है कि नहीं, तभी हमें पता चलेगा कि हमारा ये जो चार्जर है, चार्जर रिपेयर हुआ है कि नहीं। तो इस साइड हमारा था पॉजिटिव और इस साइड था हमारा नेगेटिव। तो यहाँ पे देखिए 63 वोल्ट आ चुका है, जो कि हमारा ये पावर सप्लाई या जो चार्जर था ये 60 वोल्ट का था, तो यहाँ पे 63 वोल्ट आ चुका है। और इसके आउटपुट में लोड के अकॉर्डिंग वोल्टेज बढ़ेगा भी और घटेगा भी। यहाँ पे 63 वोल्ट के जगह 70 वोल्ट के आसपास आपको देखने को मिलेंगे। इसका जो कवर था ना, इस कवर के ऊपर आपको देखने को मिल जाएंगे कि इसके आउटपुट से आपको कितना वोल्टेज मिलेंगे। यहाँ पे साफ साफ लिखाई दे रहा है आपको 60 वोल्ट से लेकर चौहत्तर वोल्ट आपको इसका आउटपुट में मिलेंगे। और ये जो फैन है ना, ये फैन नहीं चल रहा है, इसके पीछे का कारण है कि जब हमारा ये एस एम पी एस ज़्यादा हीट हो जाएंगे, ज़्यादा गर्म हो जाएंगे, तब हमारा ये फैन घूमेगा। आप लोगों को पता होगा कि कोई कोई ऐसा एस एम पी एस होता है उसके अंदर का फैन तभी चलता है जब वो एस एम पी एस ज़्यादा गर्म हो जाती है, वो चार्जर ज़्यादा गर्म हो जाती है, तब वो चलेगा। तो उसी के हिसाब से इस वाली फैन को भी इसके अंदर लगाया गया है। तो इसका आउटपुट, ये जो केबल था, इस केबल के अंदर से भी आपको मेजरमेंट करके दिखा देता हूँ। ये जो कॉर्ड था ना, ताकि आपको पता चले। तो ये देखिए इसका कॉर्ड, तो कॉर्ड को मैंने यहाँ पे डाला और यहाँ पे डाला।
तो यहाँ पे देखिए 63 वोल्ट आपको प्रॉपर देखने को मिल रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारा ये जो एस एम पी एस है ये बिल्कुल सक्सेसफुल रिपेयर हो चुका है। अब मैं क्या करूँगा कि इस एस एम पी एस को ये जो कवर है ना, इस कवर के अंदर डाल दूंगा, डाल के जो कस्टमर है उसको मैं डिलीवर कर दूंगा। तो देखा दोस्तों कितना आसान है कोई भी electric scooter का चार्जर को रिपेयरिंग करना। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप इसी प्रकार के वीडियोस आगे आने वाले दिनों में देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आपके मन में इस वीडियो को लेकर कोई भी सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट करके बताइएगा, आपके कमेंट का रिप्लाई बहुत ही जल्द किया जाएगा। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.